हेलो दोस्तों गुड आफटरनूं टु वन और और मैं राज त्रीफोन आपको आज बताने जा रहा हूं कैसे मोडल अक्जलरिस का बहुत ही अच्छी तरीके से फंक्शनल लेवल पर जाकर इस्तिमाल किया जाता है मिस भाषा को सीखने के लिए जिसे मोडल अक्जलरिस जिसे हम मोडल वर्प्स कहते हैं वह बहुत अहम भूमी का निभाते हैं कल हमने देखा था कि स्पीकर की चॉइस पर डिपेंट करता है कि उसे में यूज करना है कैन यूज करना है या कुड यूज करना है में हमने देखा था कि में इस यूज़द इन वेरी फॉर्मल situations नो फार्मल फार्मली भी यूज़ट हमने देखा था कि कैसे कैन को हम थोड़ा फ्रेंबली तरीके से इन फॉर्मली यूज करते हैं और कुड इस वेरी पॉलाइट वन नो पॉलाइट रिक्वेस्ट होती है आज हम देखेंगे कि कैसे गिविंग और रिफ्यूजिंग पर अगार ऑप्रिकम्ट यूज वरेहल श्मिभ ठीष धीजियूज़ स्कौन Indiaeं में पॉलाइट बात्य। नॉज भी होत्स नो फिर सुवलाइट पॉलाइट व्ज़ट ईयूजिग पर शुलाइट प्र ऑछी होतो फलाइट प्रकिवर्मेन ऑपली अगे सीग आएट अगेस ges देने में या फिर उसको refuse करने में हम can और मे का इस्तमाल करते हैं इसमें हम बिलकुल भी could का इस्तमाल नहीं करते हैं we don't use could and very importantly though may is very formally used मे को बहुती फॉर्मल तरीके से यूज किया जाता है लेकिन spoken English में मे के इस्तमाल को टाल दिया जाता है particularly when we give permission so we can use can and may to give permission and may is formal and usually avoided in spoken English so it is usually avoided इसको usually avoid किया जाता है spoken English में and could is not used to give permission for example you can use my personal retiring room you can use my personal retiring room और दूसरा sentence लेते हैं students may meet the principle between 10 a.m. and 11 a.m. दो चीज़े नो two things are there एक में can का इस्तमाल किया गया है और दूसरे में में का इस्तमाल किया गया है यूज किया गया है यहाँ पर हमें देखना चाहिए कि कैसे can is a very spoken one and may is not that much spoken one no may एक तरक का notice की तौर पर किसी कागस पर लिखा होगा no that students can meet the principle between 10 a.m. to 11 a.m. लेकिन पहला वाला रूम क्या है पहला वाला जो यूस है वो डिरेक्ट है जैसे कोई मुझे बात कर रहा है या मैं किसी से डिरेक्टली बात कर रहा हूं so what is that you can use my personal retiring room दो लोगों के बीच में बात है तो पहले ने सवाल पूछा होगा can I use your personal retiring room can I use your personal retiring room और जवाब आया है yes you can use my personal retiring room as such तो इस तरीके से हम इसे देखते हैं और दूसरी भी बात है that is asking for things चीजों के लिए जम हम पूछते हैं no तो तीन चीजों चार चीजों का इस्तमाल इसमें होता है again can could may and will again there are four things can could may and will जब भी हम we ask for some things no तो इन चीजों का इस्तमालता है कैसे सुमीत उसकी माह से कह रहा है can I have a cold drink please or could I have a cold drink please तो इसमें can और could इसको present और past tense इस तरीके से नहीं देखेंगे हम it is very simple that either you can use can or you can use could as such Mr. Sen उनकी वाइब से कह रहे हैं could you pass on the sauce bottle please you know तो इसमें क्या है can be used किया जा सकता है could be used किया जा सकता है may be use किया जा सकता है and also you can use will as such या पर डिपेंड करता है अब इसमें why we are discussing all these things नो यह बहुत आम जो चीज़े हैं इसको हम इतना क्यों डिसकस कर रहे हैं इसको हमें इसलिए डिसकस करना है because we are discussing things at advanced level not just for writing do as directed there in the examinations or some grammar part of our syllabus it is more than that it is a kind of an understanding no can come can come use करते हैं हम may कब use करते हैं हम could कब use करते हैं और अलग-अलग situations में और अलग-अलग तरीके के functions के लिए हमें इन्हें different तरीके से इस्तिमाल करना पड़ता है इतना समझ गया आप तो इतना समझने के बाद आपकी समझ में एक बात आएगी कि generally can is used in the very spoken format may is very formal and could is very polite यह बने तो इसका circle बन रहा है कैसे कि can is friendly informal may is formal and could is polite इस तरीके से सब बना है can I have a cold ring please उसकी mom से सुमीद बात कर रहा है और could I have a cold ring please यह भी चल सकता है और Mr. Sen उनकी wife से बोल रहे है could you pass on the sauce bottle please अब एकदम अहम मुद्य पर मैं आपको लेकर चल रहा हूं कि जब हम यह सारी बाते सीख रहे हैं तो बहुत जरुरी हो जाता है कि हम इन सिट्वेशन को विजुलाइज करना सिखें we need to conjure up the situations we need to have a kind of a script there in our mind before we actually speak miss हम actual बात करने से पहले यह बहुत जरुरी हो जाता है कैसी सिट्वेशन हमारे सामने जब कभी भी आएगी जैसे आप कभी भी अपने डाइनिंग टेबल पर होगे तब आप किसी से बोल सकते हो कि कुड़ी पास ऑन दे सॉस बोट्ल प्लीज या फिर फ्रीज में अगर कुछ चीज रखे जो आपको खाने से मना की गई है या फिर जिसके आपको परमीशन लेनी है उस चीज के लिए तो यूँ कैना आप एफ कोल डूर्ड प्लीज so asking for things देखो हम कितनी बाते देख चुके अब तक three things पहली बात है seeking permission किसी चीज़ की permission लेने के लिए हम may, can and could का use करते हैं okay one thing another thing we have seen that giving and refusing permissions जब हम permission सीख करने का सीख रहे हैं at the same time we are learning to give the permission or to refuse the permission because we are not always the permission seeker no sometimes we give permissions sometimes we refuse permissions so speaker बोल कर कभी हमारा role होता है और कभी हमारा role listener बोल कर होता है in the communication so this is a very important part पहले हिस्से में ने देखा to seek permission दूसरे हिस्से में ने देखा to give or refuse permission और तिसरे हिस्से में ने देखा to ask for some things चीजों को लेकर जब हम पूछते हैं तो we use this can and could and may and will as such और जो दूसरी बात है again there are very important things possibility, ability ability और possibility के लिए भी तीन बातों का इस्तिमाल होता है again I will continue the same possibility के लिए हम यूज करते हैं उसके लिए could be use किया जा सकता है and be able to का भी इस्तिमाल होता है कैसे होता है let us see can is used to express ability resulting from physical power of capacity or from knowledge or skill तीन चीज़े इसमें can का इस्तिमाल हम करते हैं physical power को लेकर जो हमारी ability होती है उसको लेकर या फिर हमारी ज़ो capacity होती है capacity होती है उसको लेकर या फिर कोई skills हमें आते हैं जञान की अधार पर कोई skills हमें आते हैं so we use can to express ability ability किसे तीन बातों से ability आते है one is our physical power other is our capacity and third one is the knowledge or skill you know हमारे abilities इन तीन हिस्सों में जब हम बात करना चाहते है I can speak English is my ability कहां से आई है ability knowledge or skills से आई है so I can lift something I can lift the table so I can lift the table is my physical ability physical power से आई हुई ability है okay another thing is that I can study for 10 hours every day so this is my capacity to study इसलिए तुम्हें कह रहा हूं कि हम यह सारी बाते सीख रहे हैं तो इसको थोड़ा डिटें में सीखना की ज़रूरी है that we talk on abilities of ours और आदर हम अपनी या किसी और की abilities के बारे में बात करते हैं लेकिन यह abilities आती कहां से हैं तो तीन हिस्सों में से ability आते हैं वन इस फिजिकल पावर आदर इस capacity और थर्ड वन इस नॉलेज और स्किल और उसके लिए तीन सेंटेंसे हम देखेंगे है लेकिन यह और के बारे में बारे में बारे में से आते हैं बाक्स को लिफ्ट करना है नो बाक्स इसके लिए ताकत लगेगी फिजिकल प्रवेस्ट लगेगा दूसरा सेंटेंस है He is over 60 but can still read without glasses Miss जैसे मझे तो glass लग गया है No, I have a glass at the age of 40 only लेकिन किसी और के बारे में हम कह रहे है He is over 60 but can still read without glasses Miss can still read can read without glasses is what the capacity of the person और तीसरा है She can design beautiful book covers She can design beautiful thumbnails No, she can beautiful thumbnails She can design beautiful book covers ये क्या है उसका skill है ये उसका ability है वो बना सकती है तीनो में सकती है वो बना सकती है वो पढ़ सकता है वो उठा सकता है तो तीनो में the translation will be the same लेकिन important is what you know इन तीनों को हमें तीन अलग तरिके से देखना चाहिए One is taken the ability that is resulting from physical power the other is the ability that is resulting from capacity and the third one is the ability that is resulting from the knowledge or skill That's it और अब तक हम ये फार सारी बाते देख रहे हैं कितना आसान होता है भाशा अगर आप एकदम मन लगा कर सीखने की कोशिश करते हो उसके लॉजिक को समझने की कोशिश करते हो and immediately you go for the practical application of language in your day-to-day talk particularly foreign language को लेकर आप फॉरान उसके practical application पर जब जाते हो तो language becomes a childish play for you यह बद बच्चों का खेल हो जाता है यह child's play हम जिसे कहते हैं so it becomes a child's play for you if you immediately use it in different situations with different people having the script in mind कि जब भी ऐसी situation आएगी तो मैं क्या करूंगा मैं क्या कहूंगा जब तक भाषा को इस तरीके से हमारी जिंदगी में हम लेकर नहीं आते हैं we cannot learn language तो इस तरीके से हमने अब तक देखा है next हिस्से में हम देखेंगे some other things कि क्या possibilities होती है फिर कौन से ऐसे word होते हैं कि जिसमें हम is able to was ability का इस्तेमाल करते हैं यह हम कल के session में देखेंगे then we shall go for some other things as well so thank you very much आपको अगर चैनल अच्छा लगता है तो जरुए से like करे comment box में लिखे no whatever suggestions, expectations you have you can write there in the comment box share to your people you think that they should go for education मी चोटे बच्चों से लिए बढ़ो तक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल न भूले, thank you very much